तो प्यारे बच्चों, कल CBSE बोर्ड class 10 का रिजल्ट CBSE बोर्ड अनाउंस कर सकती है, लेकिन सवाल अभी से ही मन में घूमने लगा है कि इलेवंथ में हमारे एडमिशन्स कैसे मिलेंगे। इलेवंथ में जो है मैं साइंस लेना चाहता हूँ, कॉमर्स लेना चाहता हूँ या आर्ट्स लेना चाहता हूँ, तो साइंस के लिए मुझे कितनी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट होगी, कॉमर्स के लिए कितनी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट होगी और आर्ट्स के लिए कितनी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट होगी, गवर्नमेंट स्कूलों में क्या परसेंटेज लानी होगी एडमिशन्स के लिए और प्राइवेट स्कूलों में क्या परसेंटेज लानी होगी एडमिशन्स के लिए। हर एक सवालों के जवाब जो है इस वीडियो में लेके आ गए हैं। आपके हर एक सवालों का जवाब जो है पूरी कंप्लीट स्ट्रीम से रिलेटेड जो है पूरी कंप्लीटली बात करेंगे कि आपको कितनी परसेंटेज लानी होगी साइंस के लिए, कॉमर्स के लिए, आर्ट्स के लिए, क्योंकि CBSE बोर्ड का रिजल्ट आने वाला है। इसके बाद जो है छात्रों के सामने जो सबसे बड़ी चैलेंजिंग टास्क होगा उनका इलेवंथ में एडमिशन लेना, इलेवंथ में जो है गवर्नमेंट में लेने के लिए कितनी परसेंटेज चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं गवर्नमेंट स्कूलों का, उसके बाद हम बात करेंगे प्राइवेट स्कूलों को लेकर भी बात करेंगे, केंद्रीय विद्यालय को लेकर भी बात करेंगे। तो, तो काफ़ी स्कूलों को लेकर जो है इस वीडियो में पूरी कंप्लीटली डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले बात गवर्नमेंट स्कूलों को लेकर, तो गवर्नमेंट स्कूलों में जो है आपको एडमिशन के लिए जो है मिनिमम कितनी परसेंटेज लानी होगी, यानी कि साइंस विथ स्ट्रीम लेने वाले हैं तो आपको कम से कम जो है पचपन परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए टेंथ में आपको साइंस विथ स्ट्रीम लेने के लिए। साथ ही साथ कॉमर्स की बात करें तो आपके कॉमर्स में भी जो है फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होना चाहिए और सब्जेक्ट वाइज आप लोग देख लीजिए, सब्जेक्ट वाइज जो है आपको कम से कम इतने मार्क्स होने चाहिए आपको जो है इन सब्जेक्ट को लेने के लिए। कॉमर्स की बात करें तो कॉमर्स विद मैथ देख लीजिए, कॉमर्स विदाउट मैथ देख लीजिए, पचास परसेंट पचास परसेंट। और आर्ट्स की बात करें तो आर्ट्स में जो है आपको टोटल जो है यहाँ पे फोर्टी फाइव परसेंट आपके मिनिमम मार्क्स होने चाहिए। ये आपको यहाँ पे और भी क्लियर कर दूं, ये हर एक राज्यों में जो है हर एक स्कूलों का डिफरेंट हो सकता है। आपको और भी माइंड में रखना होगा कि यहाँ पे जो पचपन परसेंट लिखा हुआ है, अगर आप पचपन परसेंट आपके आ जाते हैं तो आप ये मत समझिए कि आपका जो है साइंस विथ मैथ आपको मिल ही जाएगी, क्योंकि आप, आप लोग सोचिए सबसे पहले जो है स्कूल जो है सबसे पहले अपने ही स्कूल के बच्चों को एडमिशन देते हैं, उसके बाद कुछ सीटें बच जाती है, यानी कि एक स्कूल में जो है सौ सीटें टोटल अवेलेबल है, जिसमें बात करें तो पचास सीट जो है ऑलरेडी जो है टेंथ के जो छात्र उस स्कूलों से ऑलरेडी जो पढ़ रहे हैं उन्होंने जो है इलेवंथ में एडमिशन ले लिया, बाकी बाहर वाले बच्चों के लिए जो है पचास सीटें बाकी है। अब आप लोग सोचेंगे कि मैं पचपन परसेंट लेकर जाऊंगा तो मुझे जो है उनमें सीटें मिल जाएगी, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि पचास बच्चे ही नहीं आएंगे बाहर से एडमिशन लेने, बाहर के कई सारे बच्चे एडमिशन लेने जाएंगे। तो बाहर से अगर दो सौ बच्चे आते हैं तो दो सौ में से एडमिशन केवल पचास बच्चों को मिलेगी, यानी डेढ़ सौ बच्चों की एडमिशन नहीं मिलेगी। और डेढ़ सौ बच्चे वो कौन से होंगे, वो बच्चे वही होंगे जो उनके जो है उन पचास बच्चों से कम मार्क्स आई होगी। यानी ये मिनिमम है कि आपको मिनिमम इतने लाने होंगे, लेकिन मैक्सिमम जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है। वो डिपेंड ये डिपेंड करता है कि वो दो सौ बच्चे जो आए हैं साइंस विद मैथ के लिए, इनके जो है किस तरीके से परसेंटेज है, जिसका जितना हाई होगा उसकी उतनी पॉसिबिलिटीज है कि उसको एडमिशन जो है यहाँ पे मिल जाएगी। इस तरीके से जो है ये डिफरेंट हो सकता है। अब बात करते हैं दूसरा दूसरा जो है ये केंद्रीय विद्यालय के स्टूडेंट्स के लिए, यानी अगर आप केंद्रीय विद्यालय में पढ़ते हैं तो आपको जो है कम से कम है जो है साइंस स्ट्रीम जो है इलेवंथ में लेने के लिए आपको जो है सिक्सटी परसेंट मार्क्स लानी होगी। और साथ ही साथ बात करें तो कॉमर्स लेने के लिए जो है आपको कम से कम पचपन परसेंट मार्क्स लानी होगी। और साथ ही साथ आर्ट्स की बात करें तो आर्ट्स लेने के लिए जो है आपको कम से कम जो है सिर्फ पास हो जाना है, यानी आप पास हो गए तो आपको आर्ट्स मिल जाएगी, लेकिन साइंस और कॉमर्स स्ट्रीम के लिए जो है आपको सिक्सटी परसेंट और साथ ही साथ पचपन परसेंट ये मिनिमम है, ये मिनिमम है, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ ये मिनिमम है मार्क्स, यहाँ पे कम से कम आपको इतना लाना होगा। मैक्सिमम आपको मैंने बताया किस तरीके से बढ़ जाएगी, क्योंकि एक सत्तर परसेंट का बच्चा आएगा एक साठ परसेंट का बच्चा आएगा तो साठ वाले को नहीं मिलेगा एडमिशन, सत्तर वाले को पहले मिलेगा। और सत्तर वाले को जब दे दिया जाएगा तो उसके बाद अगर सीट बच जाती है तो ही साठ वाले को मिलेगा, साठ वाले को तब तक नहीं मिलेगा जब
क्या आपको पढ़ाई में आते हैं डाउट? तो सिंपली पाँच सेकंड में डाउटनट पे करो नो से आउट। सिंपली आपको जिस क्वेश्चन में डाउट है उसकी फ़ोटो खींचो, क्वेश्चंस को क्रॉप करो, तुरंत video solutions आपको मिलेगा डाउटनट पे। चाहे वो क्वेश्चंस आपका फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री हो, मैथ Biology हो, CBSE board, UP board, Maharashtra board या देश भर की तमाम कोई सी भी State Boards हो या Class 6 टू 12 तक का क्वेश्चन हो, IIT-JEE Mains and Advanced के क्वेश्चन हो, सभी का तुरंत video solutions मिलेगा आपको Doubtnut App पे। इसके साथ ही डाउटनट पे चल रही है डेली लाइव क्लासेस, वो भी आपके अपने लैंग्वेज इंग्लिश एंड हिंदी में, जहां आपको पूरा कोर्सेज पढ़ाया जा रहा है। तो आप भी इस कोर्सेज का हिस्सा बनिए और आप भी डाउनलोड करिए डाउटनट।
मिलेगा जब सभी की एडमिशन हो जाएगी, फिर भी सीटें बचेगी तभी साठ वाले को मिलेगा। मिनिमम मार्क्स है, ये आपको माइंड में रखना होगा। एक चीज़ और भी क्लियर कर दूं, ये केंद्रीय विद्यालय के स्टूडेंट्स के लिए ओनली फॉर है, यानी कि जो छात्र ऑलरेडी अभी केंद्रीय विद्यालय में पढ़ रहे हैं और टेंथ पास करके जो है अपने ही केंद्रीय विद्यालय में इलेवंथ में एडमिशन लेने वाले हैं उनके लिए। बाहर वाले बच्चों के लिए जो है केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए कुछ अलग एडमिशन के प्रोसीजर होते हैं, तो आपको उसको अच्छी तरीके से एक बार देखना होगा। अब बात करें प्राइवेट स्कूलों की, तो प्राइवेट स्कूलों में जो है आपको किस तरीके से एडमिशंस के लिए जो है आपको कितनी परसेंटेज लानी होगी, तो यहाँ पे जो है सबसे पहले आता है इंटरनल स्टूडेंट और साथ ही साथ एक्सटर्नल स्टूडेंट। इंटरनल स्टूडेंट ऑलरेडी जो है उसी स्कूल में पढ़ रहे हैं और स्टूडेंट जो किसी अदर स्कूल से या किसी अदर बोर्ड से आ रहे हैं और वहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको मिनिमम कितना लाना होगा। तो यहाँ पे किस तरीके से देखिए, ये डीएवी का डेटा है, यानी कि डीएवी पब्लिक स्कूल जो है वहाँ पे जो है आपको मिनिमम कितना लाना होगा। ये प्राइवेट स्कूल है, जो इंटरनल स्टूडेंट है उनका जो है क्राइटेरिया इस तरीके से है और एक्सटर्नल स्टूडेंट जो है उनको इस तरीके से है। आपको मिनिमम जो है इतने मार्क्स लाने होंगे, सेवेंटी परसेंट आपके होंगे साइंस में, सेवेंटी परसेंट आपके होंगे तभी आप साइंस ले सकेंगे। और अगर बाहर के बच्चे हैं आप तो सेवेंटी फाइव परसेंट होना चाहिए। कॉमर्स के लिए जो है आपको सिक्सटी परसेंट होना चाहिए चाहिए और साथ ही साथ अगर बाहर के बच्चे हैं आप तो सिक्सटी फाइव परसेंट आपको मिनिमम होना चाहिए। बात करते हैं एक और प्राइवेट स्कूल यानी डीपीएस की बात करें तो दिल्ली पब्लिक स्कूलों में जो है अगर टेंथ के बाद छात्र जो है इलेवंथ में जाते हैं तो उनको एडमिशन के लिए कितनी मार्क्स की रिक्वायरमेंट होगी। दिल्ली पब्लिक स्कूल की बात करें तो साइंस स्ट्रीम जो है अगर आप लेना चाहते हैं दिल्ली पब्लिक स्कूल में इलेवंथ में एडमिशन कराने को लेकर तो आपको जो है मिनिमम जो है आपको सेवेंटी फाइव परसेंट आपके मार्क्स जो है मैथ और साइंस में होने चाहिए। यानी टेंथ में आपके पास जो जो सब्जेक्ट है उसमें सेवेंटी फाइव नंबर जो है आपको कम से कम जो है मैथ और साइंस में होना चाहिए साइंस लेने के लिए। और साथ ही साथ कॉमर्स लेने के लिए विथ मैथ कॉमर्स लेने के लिए जो है आपको सेवेंटी फाइव परसेंट मार्क्स जो है आपको मैथ में होना चाहिए और सिक्सटी वन जो है आपकी इंग्लिश में होना चाहिए। कॉमर्स विदाउट मैथ में देख लीजिए आपका जो मिनिमम है सिक्सटी फाइव परसेंट जो है आपका मैथ में होना चाहिए, सिक्सटी वन जो है आपके इंग्लिश में होना चाहिए। और आर्ट्स को लेकर भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, आर्ट्स में जो है आपको सिक्सटी वन आपके मार्क्स जो होना चाहिए एस एस टी में होना चाहिए, सेवेंटी फाइव परसेंट जो है आपके मार्क्स मैथ में होना चाहिए और सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स जो है आपके इंग्लिश में होना चाहिए। कुछ इस तरीके से डेटा है जो डीपीएस में एडमिशन लेने के लिए आपको चाहिए। बात करते हैं उन प्राइवेट स्कूलों का, यानी नॉर्मल कोई सा भी रैंडम जो है प्राइवेट स्कूल, देश भर में हजारों की संख्या में कई सारे प्राइवेट स्कूल हैं जहां पे जो है इलेवंथ के लिए एडमिशन अगर आप लेने जाएंगे तो वहां पे जो है कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होगी। आपको डायरेक्ट जो है टेंथ में आपके जो रिजल्ट होगा उसी के बेसिस पे आपको जो है इलेवंथ में एडमिशन दे देंगे। उसका मेन कारण ये है, ये जो प्राइवेट स्कूल है उनको पैसे चाहिए, पैसे जहाँ देंगे ये एडमिशन आपको ईजिली दे देंगे। तो इलेवंथ में जो है प्राइवेट स्कूल, लेकिन गवर्नमेंट स्कूलों में जो है आपको थोड़ा सा जो है परसेंटेज यहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी। एक बात क्लियरली आप सुन लीजिए, अगर आप गवर्नमेंट स्कूलों में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको जो है परसेंटेज की रिक्वायरमेंट होगी कि वहाँ पर काफ़ी सारे बच्चे आएंगे और एडमिशन केवल उन्हें मिलेगा जिनकी सबसे ज़्यादा परसेंटेज होगी। मैंने आपको ये क्लियरली बताया है कि 10 बच्चे जो है एडमिशन के लिए आए हैं और सीट केवल 2 है, तो एडमिशन केवल उन्हीं मिलेगा जिनके सबसे ज़्यादा मार्क्स होंगे। तो गवर्नमेंट स्कूलों में जो है स्कूलों में जो है थोड़ा सा आपको मार्क्स लानी होगी एडमिशन के लिए। गवर्नमेंट के कुछ टॉप गवर्नमेंट स्कूलों की बात करें तो वहाँ पे जो है आपको एग्जाम देना पड़ेगा और एग्जाम में जो आपके मार्क्स आएंगे उसी अकॉर्डिंग आपका कट ऑफ बनेगा और कट ऑफ के अकॉर्डिंग जो है आपको एडमिशन मिलेगा। ये सिंपल सिंपल समझिए, अगर आपको अच्छे स्कूलों में एडमिशन लेना है, अगर आपको अच्छे टॉप गवर्नमेंट स्कूलों में एडमिशन लेना है तो आपको जो है यहाँ पे जो है अच्छे मार्क्स की रिक्वायरमेंट होगी। नहीं तो प्राइवेट स्कूल स्कूल जो है एक नहीं हज़ारों की संख्या में है। प्राइवेट स्कूल तो आपको एडमिशन देने के लिए हमेशा तैयार है, लेकिन अगर अच्छी स्कूल चाहिए जहाँ गवर्नमेंट स्कूल हो, साथ ही साथ जो है वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है काफ़ी अच्छा हो, साथ ही साथ वहाँ पे जो माहौल हो पढ़ाई का काफ़ी अच्छा हो, एजुकेशन क्वालिटी काफ़ी अच्छा हो, वहाँ पे पूरी कंप्लीटली इस तरीके से अगर आप स्कूल ढूंढ रहे हैं तो आपको जो है एक अच्छे मार्क्स की रिक्वायरमेंट होगी। अच्छे मार्क्स आप लोग समझ लीजिए कि अगर आपको साइंस लेना है तो आपको कम से कम जो है 80% के करीब आपके मार्क्स होने चाहिए। कॉमर्स लेना है तो 70% आप लोग मार्क्स समझ लीजिए कि आपको वहाँ पे लेना लाना पड़ेगा। और आर्ट्स के लिए बात करें तो आर्ट्स के लिए जो है आपको 50% प्लस जो है आपको मार्क्स लाने होंगे आर्ट्स के लिए। लेकिन एक अच्छा स्कूल चाहिए तो आपको जो है साइंस और कॉमर्स के लिए जो है आपको 70, ये मिनिमम बता रहा हूँ मैं, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। कई सारे राज्य में जो है आपको 85 से नीचे आपको एडमिशन ही ना मिले, तो इस तरीके से आपको फेस करना पड़ सकता है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे बच्चों। तभी इस वीडियो में इतना ही बच्चों। आपके फिर भी अगर कोई डाउट होते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट कर सकते हैं, या आप मुझे इंस्टाग्राम पे पर्सनली कॉन्टैक्ट करेंगे तो मैं आपको जो पूरी कंप्लीटली जो है इस रिगार्डिंग में आपको और भी कई सारी जानकारी आपसे बात करके दे दूंगा। तभी इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।